हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी। आज हम बात करने वाले हैं india के हॉटेस्ट टॉपिक के बारे में। एक बहुत ही अच्छी खबर सामने आई है कि india ने हाल ही में agni 5 जो हमारी बैलिस्टिक मिसाइल है उसका टेस्ट किया है। उसके टेस्ट के जो कारण है उसको यहाँ पर जानेंगे, कहाँ से किया गया है उसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो agni 5 missile है ये क्या है। agni 5 की अगर हम बात करें, agni 5 ये एक इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है, ठीक है, याद रखिएगा ये क्या है, एक इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है जो कि सरफेस टू सरफेस, ठीक है, surface to surface to surface मार करती है, ठीक है, यानी कि लैंड टू लैंड। इसको, इसका जो डेवलपमेंट है ये किसके द्वारा बनाया गया है, ये डेवलप किया गया है डीआरडीओ के द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा किया गया है, डीआरडीओ के द्वारा। ये जो टेस्ट है agni 5 जो मिसाइल है वो ऑलरेडी थी, लेकिन इसमें एडवांस टेक्नोलॉजी को ऐड किया गया है, जिससे जो ये मिसाइल है ये पहले से वजन में कम हुई है। साथ ही इसमें जो पेलोड करने की क्षमता है, मतलब जो आपके वॉरहेड हैं उनका लगभग 1.5 टन, लगभग 1.5 टन पेलोड आपकी जो वॉरहेड है उनको ले जाने की क्षमता इसमें डेवलप किया गया है। तो पहली चीज ये हम देखेंगे कि ये जो, अ, मिसाइल टेस्टिंग हुई है ये कहाँ से हुई है, तो ये हुए है india में जो आपका राज्य है उड़ीसा, वहां पर स्थित है आपका अब्दुल कलाम द्वीप, अब्दुल कलाम जो आइलैंड है वहां से इस, अ, मिसाइल की टेस्टिंग की गई है, ठीक है। तो ये जो मिसाइल है पूरा का पूरा जो आपको दिख रहा है ये तीन चरणों में डिवाइडेड है। इसकी जो एरिया है ये लगभग कितना, आप सभी न्यूज़ चैनल पे देखेंगे आपको लिखा हुआ मिलेगा कि भाई 5000 किलोमीटर तक इसकी रेंज है। हालांकि चाइना का कहना है कि india जो है agni 5 की एक्चुअल रेंज जो है वो नहीं बता रहा है, वो लगभग 8000 किलोमीटर दूर है, है ना। 8000 किलोमीटर तक की रेंज को कवर करके वो वहां पर अटैक कर सकता है। लेकिन यहाँ पर जो एवरेज, अ, रेंज सामने आ रही है वो लगभग 5000 से लेकर 5500 किलोमीटर तक है। इसमें आप देखेंगे तो ये जो सब, ये काफी स्पीड से ऊपर जाता है, है ना, और उसके बाद फिर से सरफेस पे काफी लगभग 24 मैक की स्पीड से ये वापस आता है। ये इसका बूस्ट फेज होता है, जब ये श-, यहाँ से ऊपर की तरफ जाता है तो ये क्या होता है, इसका बूस्ट फेज होता है, और ये होता है टर्मिनल फेज, ठीक है।
जब ये वापस आ रहा होता है, ये होता है इसका टर्मिनल फेज। तो इस टर्मिनल फेज में जो इसकी स्पीड होती है वो 24 मैक होती है, लगभग आपका 30,000 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ये नीचे आएगा। तो आप इमेजिन करिए कि जब कोई चीज़ इतनी तेजी से नीचे आ रही है तो उसको रोक पाना, कंट्रोल कर, कर पाना बहुत ही मुश्किल है, मतलब उसके लिए तो भगवान ही बचाए। तो ये अटैक करने के लिए बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी की एक मिसाइल है। इसको हम एक मैप के थ्रू देखेंगे, आप इस तरीके से देख सकते हो ये क्या है, बूस्ट ऑफ हो रहा है और यहाँ पर जो इसकी स्पीड होगी ये कितनी होगी, 24 मैक। यहाँ पर ये जो इसका आखिरी हिस्सा है, यहाँ पर agni-5 का ये जो पार्ट है, इसमें आप देखेंगे कि इसमें मल्टी वॉरहेड लगाए जा सकते हैं। मतलब इसमें वॉरहेड का मतलब यहाँ पे जो है न्यूक्लियर अटैक करने के लिए जो भी मटेरियल लगाया जा रहा है उसमें मल्टीपल वॉरहेड लगाए जा सकते हैं, मतलब एक साथ आप कई जगह पर अटैक कर सकते हैं। तो ये बहुत ही शानदार अचीवमेंट है हमारे india के लिए और ये बहुत ही दुख भरी बात हो गई हमारे चाइना के लिए, क्योंकि अभी आप जानते हैं कि हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के तवांग जो वैली है उसमें indian जो चाइनीज सोल्जर हैं वो एलएसी क्रॉस करके अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करने की कोशिश कर रहे थे, जहां से इनको भरा, भगा दिया गया। तो इसके चलते ये टेस्ट नहीं किया गया है कि भाई वो आ गए हैं तो हम टेस्ट करके बता रहे हैं कि हम मारेंगे आपको, नहीं, ऐसा नहीं है। ये बिल, ये पहले से ही इस मिसाइल की टेस्टिंग की डेट आ चुकी थी, जो हमने देखा कि 16 दिसंबर को ये जो मिसाइल है उसका टेस्ट किया गया है। ये जो मिसाइल है ये किसके द्वारा डेवलप्ड की गई है, किसके द्वारा तैयार की गई है, तो ये की गई है किसके द्वारा, आपके डीआरडीओ के द्वारा। अब यहाँ पे आप ये भी पूछ सकते हैं कि agni-5 जो मिसाइल है इसका पहली बार टेस्ट कब किया गया था, तो इसका पहला टेस्ट किया गया था 2012 में, ठीक है। कब किया गया था, हालांकि पूछेगा नहीं, लेकिन याद रखिए कि अभी वर्तमान में ये क्यों न्यूज में है, इसकी इंफॉर्मेशन आप सभी को होनी चाहिए, ठीक है। तो ये थी आज की न्यूज, इसी तरीके की न्यूज हम डेली देखेंगे। तो तब तक ऐसे ही हंसते मुस्कुराते रहिए। Thank you so much, take care, bye bye.